हेलो एवरीवन, तो आज मिलते हैं चैप्टर नंबर फाइव के साथ, जो कि आपका Geography का है, CLASS 6 का, जिसकी NOTES की सब कुछ रेडी कर दिया है। ओके, तो पहली बात कि इस major dimensions of the earth इस चैप्टर के अंदर आपको ये चीज़ बताई गई है इनडायरेक्टली कि किसी भी चीज़ को चलाने के लिए आपको और भी दो बहुत सारे चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। हमने चैप्टर नंबर वन में यूनिवर्स के बारे में पढ़ा, हमारा अर्थ का हमने वो पढ़ा। सेकंड में हमने पढ़ा कि किस तरीके से ग्लोब का यूज़ करके हम लोग आज की कंडीशन के अंदर उसको यूज़फुल कर सकते हैं। थर्ड में हमने उसके और रिलेटेड भी चीज़ें हमने देखी। फोर्थ में हमने मैप्स के बारे में पढ़ लिया, ठीक है। थर्ड में हमने रोटेशन रिवॉल्यूशन के बारे में पढ़ा था, जो कि कहीं ना कहीं हम लोगों को पता ही था कि चैप्टर नंबर सेकंड सेकंड और थर्ड दोनों कंबाइंड टाइप हो सकते हैं इनडायरेक्टली। तो फिर फोर्थ में हम आगे मैप्स के रीडिंग करने के लिए हमने मैप्स को भी डिटेल में पढ़ लिया। अब आते हैं हम लोग इसके इसके बायोस्फीयर में, या फिर इसके उस जोन के अंदर जिसके अंदर इस अर्थ के अंदर लोग रहते हैं, राइट। इसके अंदर प्लांट्स हैं, इसके अंदर एनिमल्स हैं, इसके अंदर एक एटमॉस्फेयर है, इसके अंदर एक हाइड्रोस्फीयर है, इसके अंदर एक लिथोस्फीयर है। तो ये सब ये जो मैंने आपको टिपिकल टर्म्स बोले तो इनका यूटिलाइजेशन या फिर इनको किस तरीके से पब्लिक अपने लिए या फिर जो पूरी अर्थ अपने लिए किस तरीके से रखती है और इनको डिवाइड कर लिया, तो डिवाइड करने का रीज़न किस तरीके से है और रीज़न करने के बाद इनको किस तरीके से हम आज भी याद रखते हैं। तो मोस्ट ऑफली तीन चीज़ों के अंदर पूरे हमारे एनवायरनमेंट के कंपाउंड्स को डिवाइड किया गया है। कौन कौन से हैं? तो लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर और हाइड्रोस्फीयर। आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये देखो एटमॉस्फेयर मतलब एयर, ठीक है, ए का ए हो गया, हाइड्रोस्फीयर का एच टू होता मतलब वाटर, और लिथोस्फीयर का अर्थ हो गया, ठीक है। इतना आपको कॉमन सेंस याद रहेगी। और बाकी ये जो तीनों चीज़ें हैं जिसके अंदर आती हैं उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं बायोस्फीयर। कि बायोस्फीयर मतलब इनडायरेक्टली वो चीज़ है जिसके अंदर कोई भी चीज़, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स अगर रहता है तो वो बायोस्फीयर के अंदर ही कंसिडर किया जाएगा। क्यों? बायोस्फीयर का मतलब होता है चाहे ह्यूमन बीइंग हो, इंसेक्ट्स हो, वाटर बॉडीज़ हो, हाँ, बर्ड्स हो, प्लांट्स हो, व माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हो, कोई भी हो, जो चीज़ें सांस लेती हैं वो इनडायरेक्टली आपकी बायोस्फीयर्स के अंदर आ जाती हैं। ओके ओके लिथोस्फीयर्स के बारे में क्या जाता है कि जो सॉलिड पार्ट्स है, जितने भी सॉलिड जो पार्ट्स हैं अर्थ के, वो कहीं ना कहीं और जहाँ पे लोग रहते हैं, विच वी हैव लीव्स, जहाँ पे हम रहते हैं अभी राइट नाउ, उसको हम लोग लिथोस्फीयर्स के रूप में यूज़ करते हैं। जहाँ पे गैसेस वगैरह पे हैं उस पार्ट्स को एटमॉस्फेयर कहा जाता है, जहाँ पे बर्ड्स वगैरह और एरोप्लेन्स वगैरह और नॉर्मली आजकल तो ह्यूमन लोग, इंसान भी उड़ते हैं, तो कहीं ना कहीं वो सारी चीज़ें कहाँ पे होती है, तो एटमॉस्फेयर्स में होती हैं। ओके, तो area that be covered by water is called the hydrosphere. Okay, अब देखो ये बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो कहीं ना कहीं आपको भी आपको दिमाग लगानी पड़ेगी कि उसमें आपको डिटेल में इतना समझाने वाला नहीं हूँ। ओके, फिर देखो जो मैंने आपको पहले बता चुका था कौन सी the zone which we have contain all the form of life are called the biosphere. तो जो यहाँ पे सारी चीज़ें इंक्लूड हो जाती हैं उसको हम बायोस्फीयर के रूप में देखते हैं। अब आते हैं बायो लिथोस्फीयर के बारे में और चीज़ें क्या हैं। तो लिथोस्फीयर कंप्रेस्ड रॉक और earth crust in a thin layer of the soils, मतलब ऐसी जगह पे जहाँ पे जो अर्थ की क्रस्ट कह लो या फिर अर्थ से थोड़ा ऊपर, मतलब अर्थ के अंदर भी बहुत सारी लेयर्स होती हैं, उस लेयर के थोड़े ऊपर तक की जो ज़मीनें होती हैं उसको हम लिथोस्फीयर के रूप में यूज़ करते हैं। इनडायरेक्टली ये समझ लो कि लिथोस्फीयर मतलब वो है कि जहाँ से हम लोग रह रहे हैं और हमसे नीचे तक सारा का सारा लिथोस्फीयर ही है। Clear. There are the two main division of the earth surface. Earth surface को दो डिवीजन में डिवाइड किया गया, एक है लैंड मास और एक है ह्यूज वाटर बॉडीज। ठीक है, जो लैंड मास है उसके अंदर आपकी कॉन्टिनेंट्स वगैरह, कंट्रीज वगैरह, उसको हमने डिवाइड कर दिया है, और जो आपकी वाटर बॉडीज़ है उसके अंदर हमने आपको ओशंस को डिवाइड कर दिया है। ओके, फिर आपका जो कॉन्टिनेंट्स के बारे में हम आते हैं, जो हमने पहले पहले जो हमने जिस तरीके से दो डिवीज़न किए ना, उसमें हम मैंने क्या बताया आपको पहला कि पहला था आपका लैंड मास जिसको हम लोग कॉन्टिनेंट के रूप में यूज़ करते हैं। तो जो कॉन्टिनेंट्स हैं वो कौन कौन से हैं, किस तरीके से उनमें डिवीज़न किया गया, किस तरीके से उनको समझाया गया है। तो मेजरली सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं पूरे वर्ल्ड के अंदर। Okay, the greatest part of the mass land mass line in the northern hemisphere. Okay, जो नॉर्थर्न हेमिस्फीयर है उसके अंदर सबसे ज़्यादा कॉन्टिनेंट्स का प्रभाव है, मतलब सबसे ज़्यादा कॉन्टिनेंट्स कहाँ पाए जाते हैं। ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि एक दो तीन चार, नहीं, सबसे ज़्यादा कॉन्टिनेंट किस एरिया में, किस हेमिस्फीयर में है, तो नॉर्थर्न हेमिस्फीयर के अंदर है। Asia is one of the largest continent, जिसके अंदर आपका इंडिया भी आ जाता है, जिसके अंदर आपका चाइना भी आ जाता है, राइट। तो ये जो पूरा का पूरा है वो बहुत बड़ा एक सबसे लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट कौन सा होगा, तो Asia is the one of the largest continent. Okay, तो combination of a land mass, land mass जो दो चीज़ों को कंबाइन करते हैं, अगर यूरोप और एशिया को हम लोग कंबाइन करते हैं तो यूरेशिया बनता है। ओके ओके, ये बात यह बहुत ही आपको याद रखनी चीज़ है कि यूरेशिया किस कॉन्टिनेंट्स का कंबाइनेशन वर्ड है। ठीक है, ये बहुत पहले एक EXAM में पूछा गया था, पर मोस्ट ऑफली ये ये क्वेश्चंस ऐसे हैं ना जिसको अब अब पूछा जाना एक रिस्क टाइप है कि इन क्वेश्चंस को पूछ के वो अपने पेपर का लेवल नहीं डाउन करना चाहते, इसलिए ऐसे क्वेश्चंस को वो लोग रखेंगे कहाँ पे बताएं कि जहाँ पे लोगों की नज़र ना पड़ती हो, ठीक है। अब मैंने आपको बता दिया यूरेशिया। अब बहुत लोग जो वीडियो अभी देख रहे होंगे उनको ये भी पता नहीं होगा कि यूरेशिया कहाँ पे है, क्योंकि ऐसे कोई जगह एग्जिस्ट नहीं करती। वो दो कॉन्टिनेंट्स को कॉम्बाइनेशन या फिर दो कॉन्टिनेंट्स के लैंड मास को कंबाइन करके एक वर्ड बना दिया है जिसमें यूरोप और एशिया कंबाइन होकर यूरेशिया बन चुका है, राइट। अब आपका अगला पॉइंट आता है, वो क्या है? अगला पॉइंट आपका आता है कि Africa is the second largest continent. जो अफ्रीका है वो आपका सेकेंड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है और एकमात्र कॉन्टिनेंट है, कौन सा? एकमात्र कॉन्टिनेंट है जिसके अंदर आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इक्वेटर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन तीनों पास होती है। तो ये भी आपके EXAM से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ऐसी कौन सी कॉन्टिनेंट है, ठीक है, ऐसा कौन सा कॉन्टिनेंट है, ठीक है, कि जिसके अंदर से तीनों Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, Tropic of Equator, ये तीनों रेज डिवाइड होके उसके उस पूरे कॉन्टिनेंट से पास होती है। तो कौन सा है? The Africa, the second largest continent in the world. Okay, North America is the third largest continent in the world. फिर आपका आता है South America and North America link with the narrow strips. एक जो पनामा पैनल्स हैं, जो हमने आपको बहुत, आपको जब मैं आपको वर्ल्ड मैप्स या फिर जब मैं वर्ल्ड Geography आपको डिटेल में इसके सब कुछ सारे लेक्चर्स खत्म होने के बाद जब मैं आपको वर्ल्ड Geography डिटेल में कराऊंगा तो वहाँ पे पनामा पैनल्स है करके, या फिर कह लो पनामा कैनल्स हैं, ठीक है। वही एक ऐसी एक नैरो सी एक कह लो कि एक ब्रिज टाइप है, या फिर कह लो कि एक छोटा सा वो एक वे है जिसको हम पनामा कैनल्स कहते हैं, और उसी ने साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका को लिंक आउट किया हुआ है, दोनों को अटैच किया हुआ है कहीं ना कहीं। उसके बाद आपका आता है Australia is the smallest continent. सबसे बड़ा कौन सा था? सबसे बड़ा था आपका Asia is one of the largest continent. सबसे छोटा कौन सा है? तो ऑस्ट्रेलिया सबसे सबसे छोटा continent. Okay, the Antarctica is purely covered with the thin ice. पूरा का पूरा कवर हो चुका है किससे? बर्फ़ से भरा पड़ा है, ठीक है। आपके इंडिया के बारे में भी इसको स्पेसिफिक बहुत सारे नामों से बुलाया जाता है, जैसे गंगोत्री वगैरह के नाम से उसको हम बुलाते हैं। ओके, फिर आपका आता है कौन सा? Hydrosphere. Okay, more than a 71% of the earth is covered with the water before या फिर therefore the earth is called the blue planet. अब 71% अर्थ में जो पानी है हम उसको पी नहीं सकते, ठीक है। ये आपको बहुत चीज़ आपको दिमाग में याद रखनी है, ठीक है। लोग ये बहुत इसको पढ़ के लोगों के दिमाग में बहुत सारे मिसकंसेप्शन आ जाते हैं कि यार 71% पानी है तो क्यों ना यार उसी पानी को हम लोग पी के ज़िंदा रह सकते हैं, और जहाँ पे पूरे वर्ल्ड के अंदर वाटर की जो समय शॉर्टेज है या फिर ये कह रहे हैं कि वाटर प्रॉब्लम्स है उसको शॉर्ट आउट कर सकते हैं, पर नहीं कर सकते हम लोग। क्यों? क्योंकि हमारे पास सिर्फ ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री परसेंट तक का ही वाटर अवेलेबिलिटी हमारे पास फ्रेश वाटर में है जो हम लोग पी सकते हैं, अदरवाइज़ उसके अलावा और कुछ नहीं है, ठीक है। वो तो, वो तो अलग से पॉइंट है, वो आपको बताते बता दूंगा। अभी देखो क्या है कि more than the ninety seven percent of the earth found earth water is found in the oceans. Oceans के अंदर जितना पानी है वो 97 परसेंट सारा का सारा आ चुका है। पूरे अर्थ के ऊपर 71 परसेंट एरिया रहा ना वाटर कवर करता है। वाटर के अंदर 97 परसेंट सारा पानी ओशंस के अंदर है, बाकी का तीन परसेंट अलग अलग जगह पे होता है। ओके, इसको हम कहते हैं हाइड्रोस्फीयर। फिर आपका अगला पॉइंट आता है, इसको हम कहते हैं ओशंस। क्या है आपका ओशंस? अब ओशंस लिए आपके मेजरली चार ओशंस जो आपके बहुत ज़्यादा मेजर्स हैं। पहला कौन सा है? स्पेसिफिक ओशन, फिर आपका आता है अटलांटिक ओशन, फिर आपका आता है इंडियन ओशन, फिर आपका आता है आर्टिक ओशन। जो आपका स्पेसिफिक जो चारों में से सबसे बड़ा है, जो स्पेसिफिक्स आपके चार ओशंस हैं उसमें सबसे जो बड़ा है वो कौन सा है? तो स्पेसिफिक ओशन वो आपका लार्जेस्ट ओशन है। फिर आपका Atlantic Ocean is the second largest ocean. Indian Ocean is the only oceans name after a country, right. एक ऐसी इंडियन ओशन, एक ऐसा ओशन जिसका नाम किसी कंट्री के बेस के ऊपर रखा गया है, ठीक है। स्पेसिफिक ओशंस में कोई भी स्पेसिफिक कंट्री नहीं है, राइट। अटलांटिक ओशंस में कोई भी ऐसा अटलांटिक कंट्रीज वगैरह उसको स्पेसिफिक करके कंसिडर करने नहीं रखा गया था, पर इंडियन ओशंस में स्पेसिफिकली हमने एक्सेप्ट किया है कि हाँ, हम लोग ने हमारा कंट्री का नाम, हमने हमारी हमारी जो एक हिंदुस्तान का नाम है, हमारे भारत का नाम है, हमने उस नाम के ऊपर से इंडियन ओशन को रखा है। फिर आपका आता है लास्ट जो है Arctic Ocean which be located with the Arctic Circle. जो आर्टिक ओशन है उसका नाम आर्टिक इसलिए दिया गया क्योंकि वो आर्टिक सर्कल के इंक्लूडिंग में विथ इन में आता है, उसके अंदर आता है, इसलिए उसको हमने वो नाम दिया। अब आता है आपका अगला पॉइंट जिसको हम कहते हैं एटमॉस्फेयर। ओके, क्या कहते हैं? एटमॉस्फेयर। इसमें आपको ये इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा। ओके, इसमें आपको देखो चार, एक दो तीन चार पाँच, पाँच आपको डिवाइडेशन देखने को मिलेंगे। Atmosphere is a protect from the harmful effects, ठीक है, जो हार्मफुल इफेक्ट्स वगैरह हैं उनसे बचे बचने के लिए हमको एटमॉस्फेयर में रहना पड़ता है, ठीक है। एटमॉस्फेयर एक्सटेंड है higher than the about sixteen kilometre, 1600 kilometre से भी ऊपर तक एटमॉस्फेयर फैला हुआ है। एटमॉस्फेयर के अंदर पांच लेयर आती है। कौन कौन सी लेयर्स हैं वो ये वाली आपकी लेयर से देख लो आप लोग, ट्रोपोस, ट्रेफोस, मेफोस, थेफोस एंड एक्सपोस, ठीक है। ये आपको मैंने शॉर्ट फॉर्म में बता दिया कि ये आपकी मेजरली एक दो तीन चार पाँच हैं, राइट। कहाँ पे आपका, कहाँ पे आपको मीटरॉइड्स वगैरह आ जाते हैं, कहाँ पे आपकी सैटेलाइट्स वगैरह उड़ती है, कहाँ पे आपके रॉकेट लॉन्चर्स वगैरह उड़ते हैं, कहाँ पे आपकी एयरलाइंस वगैरह उड़ती है, कहाँ तक आपके पैराशूट्स वगैरह तक जाते हैं। ये आपको डिटेल में इस पूरे के पूरे स्मॉल से एक पिक्चर के अंदर मैंने आपको समझा दी है कि कहाँ पे क्या चीज़ें हैं, ठीक है। ओके, अब आता है कि atmosphere is compounds mainly with the two gases which are nitrogen and the oxygens. Majorly आपकी ये दो चीज़ें हैं इसके अंदर आप पूरा का पूरा अर्थ का एटमॉस्फेयर इंक्लूड हो चुका है। ओके, अब आते हैं हम लोग हमारे अगले मेन टॉपिक के ऊपर, जिसको हम कहते हैं बायोस्फीयर। क्योंकि मैंने आपको बताया कि बायोस्फीयर के अंदर आपकी तीन चीज़ें इंक्लूड हो जाती है। कौन कौन सी सारी चीज़ें आ गई, कौन कौन सी आपकी मेजर तीन चीज़ें, जो एटमॉस्फेयर वगैरह था, याद है आपको? एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर आपको याद आया? मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, बस तो वही चीज़ें आपकी बायोस्फीयर में आ चुकी हैं। अब फिर से बता देता हूँ कि बायोस्फीयर में और क्या चीज़ें आ जाती हैं। तो बायोस्फीयर में देखो, अब, अब वो टिपिकल नेम नहीं दिए हैं इस बार मैंने, इस बार मैंने आपको एक शॉर्ट वे में समझा दिया कि कौन कौन से land, water and air, indirectly hydrosphere, atmosphere और लिथोस्फीयर आ गया। All the living organisms including human are linked to each other in the biosphere for the survival. अगर बायोस्फीयर में सर्वाइव करना है तो इनडायरेक्टली आपको हर एक चीज़ से लिंक आउट करना पड़ेगा, खुद को खुद को करना पड़ेगा, मीन्स इनडायरेक्टली हम लोग कर लेते हैं, राइट। जैसे कि वो प्लांट अपने आप को बचाने के लिए फोटोसिंथेसिस का उपयोग करता है और ऑक्सीजन को बाहर निकालता है, कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर लेता है और उसको एनिमल्स वगैरह खा लेते हैं, राइट। तो कहीं ना कहीं कोई भी जीव कुछ ना कुछ अपना जीवन का त्याग देने से पहले कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें करके जाता है जिससे कि इस पूरी दुनिया में किसी का भला हो। तो इनडायरेक्टली हम लोग कहीं ना कहीं सबसे एक दूसरे से कनेक्टेड ही रहते हैं। ओके, अगला पॉइंट आपका आता है, जो ऑर्गेनिजम्स हैं, जो बायोस्फीयर पूरी बॉडी है, उसको हमने मेनली दो हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है। एक है एनिमल किंगडम और एक है आपका प्लैनेट किंगडम। ओके, अब इन दो पॉइंट्स को हम लोग और बाद में पढ़ेंगे। उसके नीचे के मैंने डिटेल में और दो, दो पॉइंट्स दे रखे हैं, उनको हम लोग डिटेल में नीचे पढ़ लेंगे। फिर आपका आता है अगला पॉइंट जो है कि आपके सी ओ टू लीड्स, अगर जितना सी ओ टू की मात्रा, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा जितनी बढ़ती है, ग्लोबल टेम्परेचर भी उतना बढ़ता है। और यही कहीं ना कहीं एक टर्म है जिसको हम कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग, या फिर ग्लोबल वार्मिंग होने का कॉज हम इसे कहते हैं। Earth is a only planet where human beings will be found with a life of sea sometimes abnormal. अब जो अर्थ है उसके अंदर तीन तरीके की हर एक चीज़ें मिलती हैं जिसके कारण ह्यूमन बींग्स को आज सर्वाइव कर पाते हैं। कौन सी? लैंड, वाटर और ह्यूमन बींग खुद। क्योंकि अगर ये तीन चीज़ें ना हो या, या फिर ये तीन चीज़ें हों, इनको यूज़ करने वाला कोई ना हो, तो ये किसी काम की नहीं है, राइट। तो कहीं ना कहीं ह्यूमन बींग एक मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल इस पूरे, इस पूरे अर्थ के अंदर सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है तो ह्यूमन बींग्स ही है। कहीं ना कहीं उसको बनाने के लिए या फिर उसको बिगाड़ने के लिए एक ह्यूमन ही काफ़ी होता है। ओके, अब जो मैं आपको बता चुका हूँ, जो मैंने आपको पहले आपको मुझको पता होगा, आपने जो मेरे वीडियोस देखे होंगे आपको पता होगा कि मैं हमेशा से हर एक चीज़ को डिटेल में पहले समझा देता हूँ, फिर आपको उसी चीज़ों को डिटेल में मैंने उसे आपको दिखाने के लिए मैं उनको अलग अलग एक एक लाइन में स्पेसिफिक लिख के आपको फिर से दे देता हूँ, ठीक है। तो हम जो पहले समझ चुके थे वो सारी चीज़ें, अब ये चीज़ें आपकी डिटेल में आपको एक एक चीज़ें, दो दो चीज़ें आपको दिखेंगी, ठीक है। बट वो आपको पीडीएफ में नीचे मिल जाएंगे, आपको रीड आउट करना है डिटेल में तो आप रीड आउट कर सकते हो, मैं आपको समझा रहा हूँ अभी। अब देखो मेन जो पॉइंट है, एक और दो तीन जो पॉइंट आपके आते हैं वो कौन से हैं, तो ये है कि Mount Everest is the highest mountain peak in the world above sea level. याद रखना, एक जो सी लेवल होता है वहाँ से हाईएस्ट लेवल माउंटेन पीक है, कौन सा है, तो माउंट एवरेस्ट कितना है, तो 8848। फिर आपका आता है सबसे गहरा गड्ढा, ठीक है, वो स्पेसिफिक ओशंस के अंदर आता है, कौन सा है, मरियाना ट्रेंच, कितना गहरा है, तो ग्यारह हज़ार बाईस की बाईस मीटर तक गहरा है, क्लियर। और फिर आपका आता है सेवन कॉन्टिनेंट्स है, कौन कौन से है, तो Asia, Europe, Asia, Europe, Africa, North America, South America, Australia, Antarctic, right. जो आपका एशिया है वो वन ऑफ द लार्जेस्ट है, ऑस्ट्रेलिया वो one of the smallest continent है, अटलांटिक है तो वो ऐसा पार्ट है जिसके अंदर पूरी की पूरी आइस की एक थिन एक लेयर इतनी सूटेबल से रखी गई है कि वहाँ पे ह्यूमन सेटलमेंट करना है, फिर ह्यूमन सर्वाइवल वहाँ पे पॉसिबल नहीं है। पर आज भी वहाँ पे लोग जो साइंटिस्ट वगैरह वो जाते हैं, वो अपनी रिसर्च के लिए जाते हैं विद इन अ सिक्स मंथ और सिक्स मंथ वापस आ जाते हैं, राइट। तो ये कुछ चीज़ें वहाँ पे चलती रहती है। पूरे हन पूरे अर्थ के अंदर 71% जो चीज़ें हैं वो पानी से कवर्ड है और 29% है वो लैंड से कवर है, राइट। समझ में आ गया आपको? 71% जो पार्ट है पूरे अर्थ अगर 100% है, उस 100% में 71% जो पार्ट है वो वाटर से कवर्ड है, बाकी का 29% वो लैंड से कवर है, राइट। अब एक और चीज़ कि पूरे अर्थ के अंदर more than 97% of the water is found in the oceans. 97% of the water पूरे वर्ल्ड के अंदर जितना भी पानी है वो 97% अगर वाटर है तो वो ओशन के अंदर मिलता है। पर हम उस ओशन को या फिर उस ओशन के वाटर को हम लोग पी नहीं सकते क्योंकि वो साल्टी एंड पॉल्यूटेड होता है and not for the human beings, वो ह्यूमन बींग्स के लिए नहीं है क्योंकि उसको पी के हम लोग हमारा हमको बहुत सारी इन्फेक्टेड चीज़ें हो सकती हैं। तो जो ह्यूमंस के लिए फ्रेश वाटर अवेलेबल है, जो यूजेबल है, जिसमें ह्यूमन बींग्स अपना सर्वाइवल कर सकते हैं, वो कितना है, तो 0.03% जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ इस बारे में, राइट। ओके, फिर आपका आता है एक और चीज़ कि एटमॉस्फेयर के अंदर सेवरल गैसेज है, उसमें जो मोस्ट ऑफ जो गैसेज, जो मोस्ट ऑफ टू गैसेज है वो कौन कौन सी है, तो जो नाइट्रोजन है वो 78% है और जो ऑक्सीजन है वो आपकी 21% है कहीं ना कहीं, राइट। और बाकी की आपकी कंप्रेस गैसेज या फिर क्या बोलो कि जो अदर गैसेज है, कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह, ये सब कुछ 1% के अंदर सर्वाइव करती है।
ओके, अब नाइट्रोजन वगैरह जो जितने भी गैसेज हैं उनका खुद का खुद का एक रोल प्ले होता है कि किस तरीके से वो बचाए या फिर किस तरीके से लोग डैमेज करें, ठीक है। तो वो कहीं ना कहीं आपको मैंने डिटेल में बता दिया एक बार। ओके, बाकी जो आप मैं आपको पहले बता चुका हूँ किसके बारे में, लिथोस्फीयर के बारे में, एटमॉस्फेयर के बारे में, एटमॉस्फेयर के बारे में, बायोस्फीयर के बारे में, कॉन्टिनेंट्स के बारे में, ह्यूमन बेस के बारे में, सेल्टिक्स, इल्थोनम, प्लानट किंगडम्स के बारे में, एनिमल किंगडम्स के बारे में और ग्लोबल वार्मिंग के बारे में। क्लियर? तो ये चीज़ें थी आपकी कुछ आज के इस चैप्टर के अंदर, जिसके अंदर आपको पूरा का पूरा डिटेल में एटमॉस्फेयर्स के रिलेटेड हर एक चीज़ को मैंने आपको सारी की सारी EXAM प्रस्पेक्ट से मैंने कवर अप कर लिया है, राइट। अब इनके अलावा और कोई आप कोई सिक्स क्लास का EXAM नहीं देने वाले हो, राइट, कि आपको उसके क्वेश्चन आंसर्स को याद करने की ज़रूरत पड़े। आपको आपके खाली कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए कि मेजर डायमेंशन या फिर मेजर डायमेंशन कौन कौन से अर्थ के हैं और किस तरीके से उसका यूटिलाइजेशन आज भी किया जाता है यार। तो आपको मेन आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो, इट्स ओके, इतना बहुत हो गया, राइट। तो ये कुछ आपका चैप्टर नंबर फाइव था आज। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, चैप्टर नंबर सिक्स, सेवन और एट, सिर्फ तीन चैप्टर बाकी हैं। फिर आपके Geography का सिक्स की बुक कंप्लीट, फिर हम शुरू करेंगे सिविक्स या फिर हिस्ट्री। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। ओके, तब तक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लोगों तक इस चैनल को पहुंचाने में मेरी हेल्प कीजिए। Bye bye, take care.